class 2 subject science unit 2 lesson 3 wood wood क्या होती है आपको सबको बतल wood क्या होती है wood कहते है लकडी को कहते है topic है question answer question 1 define wood a question का मतल है कि wood होती है क्या होती है wood wood is a natural wood क्या होती है कुदर्ती होती है ठीक है it comes from the trunk of trees अब trunk किसे कहते हैं आपको नहीं पता अब आपको यह tree नजर आ रहा है stream में लेखे यह जो इसका तन्हा है यानकि जो लकडी वाला उसका पार्ट होता है उपर उसके पत्ते होते हैं यह जो लकडी वाला अब इसका क्या मतलब होता है केरफुली का मतलब होता है लकडी को सुखाना तो लकडी को पर हम दूप रख जेते हैं तो वह सूख जाती है ठीक है Q3. What is wheneer? Wheneer का होती है अंसर है Locks of Wood are peeled into very thin, peeled का मतलब होते है चिपकाना, Layer This thin layer is called wheneer, आप जैसे वह लकडी का तमा होता है उसके उपर से गर आप कोई चीज उपर मारते हैं तो उसको चाल से उतराती है तो उसको क्या कहते है वनeer कहते है question 4 is how wood is dried के लकडी को कैसे सुखाया जाता है wood is dried in open air लकडी को किस में सुखाया जाता है खुली हवा में question 5 how is playwood made playwood कैसे बनती है playwood is made by sticking together sticking का मतलब होता है छिपकाना thin sheet of wood यानके लकडी की thin sheet को छिपकाना से एक दूसरे के साथ क्या बन जाती है playwood बन जाती है question 6 how is blackwood made blackwood आप इसकी example ले लो blackwood में जो तक्ता सेया होता है जो लकडी का बना होता है वो कैसे बनता है blackwood is made through sticking sticking का मतलब होता है चिपकाना और wood strips strips का मतलब होता है जो लंबी लंबी सी होती है strips कहते है जिनको through glue glue क्या होती है आपको पते है जो gum होती है इसको क्या कहते है glue कहते है blackwood कैसे बनती है blackwood is made through sticking of wood strips wood की strips होती है उनको glue लगा के चिपकाने से जो बनती है इसको क्या कहते है blackwood कहते है question 7 what are uses of charcoal charcoal अब charcoal होती है पूछेंगे charcoal के uses क्या होते है चार कोल होते है लकडी का जो कोईला होते है उसको क्या कहते है चार कोल कहते है चार कोल कहते है चार कोल इस यूज इन इंक्स स्याही जिससे आप लिखते हैं पेंट्स फायरवक्स लकडी के चलाने के बाद जो कोईला बनता है या उसके बाद जो गैसी कोईले होते है उसके का चर्कॉल के यूसेज है चर्कॉल इस यूज इन इंक्स, पेंट्स, फायरवर्क्स, एन ड्राइंग, एट्सेक्टरा